Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, टेंथ स्टैंडर्ड का पूरा सिलेबस ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। कई बार हमने पढ़ा है, मतलब दो बार आपको हमने पूरा सिलेबस पढ़ा रखा है, साइंस, मैथ्स एंड एसएसटी का एक बार। तो सभी टाइप के लेक्चर वीडियोस आपको देखने मिल जाएंगे। कुछ बच्चों को कंफ्यूजन रहता है कि सर ये वीडियो नहीं मिल रहा है, तो यार सबसे अच्छा तरीका है या तो आप यूट्यूब पे जाके सीधा आप हमारा चैनल का नाम अगर आप डालोगे तो हमारा चैनल का नाम आएगा आपको, और उसके बाद सीधा आप आ, हमारे प्लेलिस्ट में चले जाना, जिसमें आपको हर एक स्टैंडर्ड के हिसाब से और उसके सब्जेक्ट के हिसाब से लेक्चर बाय लेक्चर वीडियोस मिल जाएंगे। ये पहला तरीका है। और दूसरा एक और सबसे बेस्ट तरीका कि डायरेक्ट आप सर्च करो, यूट्यूब पे जाओ, सर्च करो, समझ लो आपको चैप्टर पढ़ना है स्टैटिस्टिक्स, तो आप सीधा सर्च क्या करोगे कि tenth standard maths one chapter six statistics by JR Tutorials, आपको हमारे सभी वीडियोस देखने मिल जाएंगे। तो जो आपको टॉपिक पढ़ना है वो आप आराम से पढ़ के देख सकते हो। लेक्चर बाय लेक्चर देखोगे, पूरा सीक्वेंस में देखोगे तो आपको पूरा चैप्टर हो जाएगा। और टाइम अगर आपको बचाना है तो एक मेरी तरफ से रिकमेंडेशन ये रहेगा कि आप 1.25x की स्पीड से देखो। जब आपका स्पीड बढ़ेगा तो थोड़ा सा मेरा बोलने का तरीका एकदम फास्ट हो जाएगा, जैसे मैं अभी बोल रहा हूं, बस और कुछ नहीं। समझ में आ रहा है? तो फटाफट तरीके से जल्दी जल्दी आपका सिलेबस कंप्लीट कर देना है दोस्तों। ये तो आप लोग का प्रॉब्लम सेट चल रहा है और ये भी दो चार दिनों के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। जैसा कि आप जानते हैं आखिरी प्रॉब्लम सेट पे पहुंच चुके हैं, जिसका नाम क्या है, Statistics Problem Set नंबर सिक्स। आज लेकर आया हूं लेक्चर नंबर फाइव, जिसमें हम और दो क्वेश्चंस देखने वाले हैं, question number seven and eight, one of the important questions जो बेस होने वाला है मीडियन के ऊपर और मोड के ऊपर। ठीक है, ऑलरेडी ये चैप्टर पढ़ा रखा है जिसमें मीन, मीन के तीनों मेथड्स, मीडियन क्या होता है, मोड क्या होता है, हिस्टोग्राम क्या होता है, लीनियर पॉलीगॉन क्या होता है, पाई डायग्राम क्या होता है, ये सभी टाइप के टॉपिक्स क्वेश्चंस हमने करा रखे हैं, तो आप लेक्चर वीडियोस भी जाके देख सकते हो चैप्टर के। ठीक है, चलो शुरुआत करेंगे आज के वीडियो की। तो इस वीडियो में हम दो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, लेकिन इसके पहले अगर आपने हमारे ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो जाके कर लो। क्यों क्यों मैं ये बोल रहा हूं? क्योंकि वहां पे आपको एक बैच देखने मिल जाएगा जिसका नाम है Vishwas Batch, और अगर आप उसको एक बार देखोगे ना तो आपको रियलाइज होगा उसमें फ्री डेमो लेक्चर्स अवेलेबल है, और वो डेमो लेक्चर्स देख के आप अंदाजा लगा सकते हो कितना बेहतरीन तरीके से वहां पे हमने पढ़ाया है। बहुत ही नॉर्मल सा मिनिमम प्राइस है उसका, आप जाके एक बार चेक करोगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। अगर आपको लगेगा कि यार ले सकते हैं हम लोग, ठीक है, और इसमें कुछ तो खास बात है कि यार लेक्चर के साथ नोट्स भी मिल रहा है, बाकी चीज में मिल रही है, तो जरूर से जाके ले लेना। ठीक है, लिंक DESCRIPTION में मिल जाएगा, या तो डायरेक्ट ऐप स्टोर पे जाओ, प्ले स्टोर पे जाओ, डायरेक्ट आपको मिल जाएगा। ठीक है, और इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो सकते हो। चलिए शुरुआत करते हैं। तो जैसे मैंने बोला कि आज हम दो क्वेश्चन करेंगे। सबसे पहला है हमारे लिए क्वेश्चन नंबर सेवन। चलो क्या क्वेश्चन बोला है, क्वेश्चन को पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी कभी बच्चे को क्वेश्चन मीन पूछा होता है वो मीडियन करके आ जाते हैं, मीडियन पूछा है तो मोड करके आ जाते हैं, तो आपको क्वेश्चन पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या बोल रहा है, the prices of different articles and demand is shown, दिया हुआ है, प्राइजेस दिया हुआ है एक कॉलम में और दूसरा रो में दिया हुआ है नंबर ऑफ आर्टिकल्स, ये आपको दिया हुआ है। हमें क्वेश्चन क्या पूछे, find the median of prices. हमको क्या निकालना है, मीडियन निकालना है। ये बात से क्लियर हो गया, मीडियन निकालना है। और फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है ना, तो सबसे पहले आप एक काम कर सकते हो कि आपको पता है मीडियन निकालना है। अब आपको पता नहीं कि क्या निकालना होता है, तो मीडियन निकालने के लिए आपको पता है एक फॉर्मूला होता है। मीडियन निकालने के लिए एक फॉर्मूला होता है जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों एल प्लस ब्रैकेट में n by two minus cumulative frequency divide by frequency multiply by h. This is the formula. तो अगर आपके सामने ये लिख दिया आपने साइड में, कहीं पे भी पेंसिल से लिख दो, तो आपके दिमाग में चलेगा कि आपको क्या चाहिए, एल चाहिए जो कि लोअर लिमिट होती है उस क्लास इंटरवल की, एन बाई टू यानी टोटल फ्रीक्वेंसी को डिवाइड बाई टू कर दो, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होती है, फ्रीक्वेंसी होती है और एच होती है, that is the difference between the two class interval, ये निकालना है। अब आपको पता है कि मीडियन निकालने के लिए सबसे पहले आपको कुछ कॉलम्स बनाने पड़ते हैं, जैसे मीन में आपने किया था वैसे मीडियन में करना पड़ता है। तो यहाँ पे भी कुछ कॉलम्स बनेंगे, जैसे कि सबसे पहले आपका बनेगा क्लास, ठीक है, क्लास बनेगा। क्लास क्या है, that is आपके लिए प्राइस है, ठीक है ना। क्लास आपके लिए क्या है एक्चुअल में, प्राइस, जो कि है रुपीज में, ये लिख दिया। एक यहाँ पे लाइन खींच दो जो कि आपको बताएगा कि ये कॉलम है, ठीक है, समझ में आ गया। दूसरा चीज क्या आता है आपको पता है, फ्रीक्वेंसी आता है। कभी भी याद रखना मीडियन में क्लास मार्क नहीं आता, सीधा फ्रीक्वेंसी आ जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं नंबर ऑफ आर्टिकल्स, ठीक है, नंबर ऑफ आर्टिकल्स, समझ में आ गया, ओके। एंड एक और कॉलम आएगा तीसरा एंड लास्ट कॉलम, जिसको हम लोग बोलते हैं क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। क्या बोलते हैं, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। ध्यान से देखना दोस्तों, हर एक चीजें आपको एकदम फ्लैशबैक के तौर पे याद हो जाएगा, क्योंकि जो बच्चे ने चैप्टर वीडियोस नहीं देखे, मतलब जो चैप्टर मैंने ये पढ़ाया हुआ है, लगभग सात आठ लेक्चर लगे होंगे मुझे लगता है इस चैप्टर को पढ़ाने में, तो वो अगर आपने देखा होगा तो ये सब चीजें आपको बहुत सिंपल लगेगी। आप बोलोगे कि सर हाँ ये सब चीज हमको आता है, एक तरीके से रिवीजन हो रहा है हमारा। लेकिन जिन बच्चों ने हमारे स्टैटिस्टिक्स चैप्टर का लेक्चर नहीं देखा होगा तो उनको समझ में नहीं आएगा कि यार एक्चुअल में मीन का कंसेप्ट क्या था, कैसे निकालते हैं, ये मीडियन निकाल रहे हैं तो ये कैसे निकाल रहे हैं। तो पहले आप, मैं, मेरा रिकमेंडेशन ये कि आप जाके वो वीडियोस देखो सबसे पहले, पूरे चैप्टर को पढ़ा रखा है हमने, तो एक बार जरूर से चेकआउट कर लेना, ठीक है। चलो अब इसका काम खत्म, यहाँ पे एक लाइन खींच दिया। अब इसमें वैल्यूज जो है वो पुट ऑन करेंगे। सबसे पहले आपको ये भी चेक करना होता है कि जो क्लास आपको दिया हुआ है वो क्या कंटिन्यूअस है कि नहीं, और कंटिन्यूअस नहीं है तो उसको कंटिन्यूअस बनाना पड़ता है। तो पहले चेक करके कंटिन्यूअस है कि नहीं, लेस देन ट्वेंटी दिया हुआ है, ट्वेंटी से फोर्टी है, फिर अगेन फोर्टी टू सिक्सटी है, सिक्सटी से एटी है, एटी से हंड्रेड, मतलब कंटिन्यूअस में ही है, ब्रेक नहीं हुआ बीच में। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे लेस देन ट्वेंटी, ठीक है, लेस देन ट्वेंटी, उसके बाद क्या है ट्वेंटी से फोर्टी, ठीक है, ट्वेंटी से फोर्टी। अब लेस देन ट्वेंटी में आप ऐसा भी लिख सकते हो, जीरो से लेकर ट्वेंटी भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे भी लिखोगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। फोर्टी टू सिक्सटी है नेक्स्ट, नेक्स्ट है सिक्सटी टू एटी, और नेक्स्ट क्या है देखो, नेक्स्ट क्या है एटी टू हंड्रेड, ठीक है, लिख दिया एटी टू हंड्रेड। अब इसके बीच में भी लाइनिंग्स खींच दो यार फटाफट से, ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो, और आप लोग भी अपने स्केल पेंसिल से ऐसे लाइन बना सकते हो अच्छी तरीके से, ताकि वो प्रेजेंटेशन के में आ, अच्छा दिखे, आपका एग्जामिनर जो पेपर चेक करने वाला है वो उसको भी अच्छा लगे। इस प्रकार से आप लाइन खींच सकते हो, ठीक है। चलो ये हो गया। नेक्स्ट क्या बोल रहा है यहाँ पे, फ्रीक्वेंसी नंबर ऑफ आर्टिकल्स। तो ये फ्रीक्वेंसी जो दी हुई है वो लिख दो चुपचाप, कुछ नहीं करना, लिख देना है बस। 140, 100, 80, 60 और 20, ये आपने लिख दिया। ओके, नेक्स्ट है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या होता है? सबसे पहला जो फ्रीक्वेंसी होती है वो सेम एज इट इज लिख दो, और उसके बाद ये जो आया ना उसको इसके साथ प्लस करो, तो 140 प्लस 100 इज 240, फिर इसको इसके साथ प्लस होगा 240 प्लस 80 यानी कि 320, 320 प्लस 60 इज 360, सॉरी 380, माफ करना, 320 प्लस 60 इज 380 और 380 प्लस 380 प्लस 20 इज 400, ठीक है, ये आ गया 400। अब आपको एक काम करना है, ये जो फ्रीक्वेंसी है ना इसका टोटल निकालना है, जिसको हम लोग बोलते हैं एन, ठीक है, जिसको समेशन ऑफ एफ आई भी कहा जाता है। तो इसका टोटल अगर हम करेंगे 140 प्लस 100 240, 240 प्लस 80 इज 220, ठीक है ना, सॉरी 320, 320 प्लस 60 इज 380 और 20 400, तो ये आ गया 400। और अगर आपको चेक करना कि क्या आप सही जा रहे हो कि गलत जा रहे हो, तो आपको ये देखना कि ये जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का जो लास्ट वाला आएगा और ये जो फ्रीक्वेंसी का टोटल आएगा ये दोनों सेम आने चाहिए। 400 400 सेम आ रहे हैं, मतलब अब तक जितना भी हमने सॉल्व किया ये हमारा परफेक्ट आ रहा है, अब तक हम करेक्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं। इस तरीके से आप अपने आप को वेरीफाई कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद एक छोटा सा काम करना होता है आप लोग को, क्या करना होता है बताता हूं, बहुत इजी स्टेप्स है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या करना होता है मैं बताता हूं आपको। नेक्स्ट स्टेप में आप करोगे इस फ्रीक्वेंसी का आधा, यानी एन बाई टू करोगे, और एन बाई टू होता है ग्रेटर देन इक्वल टू आपका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, ठीक है। एन बाई टू जो है वो greater than equal to cumulative frequency होना चाहिए, ठीक है। अब यहां पे सबसे पहले आपका एन जो है ये कितना है 400। अगर मैं इसको निकालने की कोशिश करूं तो ये हो जाएगा 400 बाई टू, यानी कि कितना आ जाएगा आपका वैल्यू, एन बाई टू का वैल्यू जो आएगा आपका, एक सेकेंड, एन बाई टू का जो वैल्यू आएगा आपका वो आएगा 400 डिवाइड बाई टू, यानी कि आएगा 200, ठीक है, 200 आएगा। अब यहां पे अगर आप चेक करोगे तो कौन सा ऐसा फ्रीक्वेंसी है जो 200 के सबसे ज्यादा नजदीक है, जो कि आपको दिख रहा है ये 240, ठीक है, ये आपको 240 दिख रहा है। तो ये जो 240 आपको दिख रहा है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी की मैं बात कर रहा हूं, ये two greater than equal to होना चाहिए ना, मतलब जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होगा आपका वो एन बाई टू से आपका बड़ा होना चाहिए। तो आपको ये दिख रहा है, तो ये आपका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी नहीं हुआ, ये आपको बताएगा कि आपका जो मीडियन क्लास है वो क्या रहेगा। तो क्लास इंटरवल आपका ये रहेगा, यानी 20 टू 40 is your class interval. मतलब इस, इसको हमने कंसीडर किया, क्यों किया, क्योंकि ये इसके सबसे नजदीक था। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, क्लास इंटरवल। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे कि हमारे लिए, हमारे लिए जो क्लास इंटरवल रहेगा, क्लास इंटरवल जो रहेगा वो क्या रहेगा, 20 से 40 रहेगा, 20 से 40, बराबर। और जिसके आधार पे हमें क्या मिल जाएगा, लोअर लिमिट मिल जाएगा। ये लोअर होता है, ये अपर होता है, तो एल का वैल्यू मिल गया 20, बराबर। इन दोनों का difference h is equal to 40 minus 20, तो आपको मिल जाएगा एच का वैल्यू 20। और क्या चाहिए होता है, अब जैसे मेरे को पता चल गया, अब इसी के लाइन में ये जो होगा ये आपका फ्रीक्वेंसी होगा, मतलब ये आपका बन जाएगा फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी के पहले वाला जो होता है वो होता है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। समझ में आ रहा है?
तो इस तरीके से हमने फ्रीक्वेंसी भी निकाल लिया, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी भी निकाल लिया, एल आपको चाहिए था एल भी निकाल लिया, एच आपको चाहिए था एच भी निकाल दिया। बस इसके अंदर, इस फॉर्मूले के अंदर अब वैल्यू आपको पुट ऑन करना है। चलो अब वैल्यू डालते हैं और कैलकुलेट करते हैं। चलो सबसे पहले कैलकुलेट करेंगे तो मीडियन हम निकाल रहे हैं दोस्तों, बराबर मीडियन निकाल रहे हैं। एल का वैल्यू क्या है, देखो एल का वैल्यू है 20, डाल दिया, plus N by two already निकाल रखा है हमने, जो कि है चार सौ बाई दो यानी दो hundred, two hundred, two hundred minus cumulative frequency कितना है 140, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है 140, डिवाइड बाय फ्रीक्वेंसी कितना है 100, और ये पूरा जो है मल्टीप्लाई करना है एच के साथ, जो कि है आपका h is equal to 20। बस इसमें वैल्यू डालना है, कैलकुलेट कर लेना है। चलो फटाफट से कैलकुलेट करते हैं। 20 बाहर है, प्लस दो सौ चा-, दो सौ में से 140 गया, कितना बचेगा, 60 बचेगा, 60 अपॉन 100 मल्टीप्लाई बाय 20, ठीक है। सॉल्व कर लो, ये एक जीरो एक जीरो इसके साथ कैंसिल, ये वन जीरो वन जीरो इसके साथ कैंसिल, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, यानी हो जाएगा twenty plus six to ज़ा ट्वेल्व, ट्वेंटी प्लस ट्वेल्व यानी कि आ जाएगा आंसर आपका 32। तो आपका जो मीडियन पूछा था, find the median of prices rupees में है, तो हम लोग बोल सकते हैं देयरफॉर, क्या बोल सकते हैं, therefore the median of prices is equal to 32 rupees. कितना आ गया आंसर, 32 रुपीज आ गया। इस तरीके से ऐसे क्वेश्चंस के आंसर जो है वो आपको निकालने होंगे, जो कि आप देख सकते हो ये बहुत ज्यादा सिंपल होते हैं दोस्तों, कोई भी आपको दिक्कत, कोई भी परेशानी आप लोग को नहीं होगी। समझ में आ रहा है, क्लियर है? बहुत इजी क्वेश्चन था। तो इस तरीके से मीडियन हमारा सॉल्व हो गया। अब जितना हो सके ऐसे मीडियन के एग्जांपल्स लो, मीन के एग्जांपल लो, मोड के एग्जांपल्स लो, आपको प्रैक्टिस करके लेना। जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना आपके लिए बेनिफिट रहेगा। समझ में आ गया, क्लियर? आगे बढ़ जाए, हम चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं कौन सा क्वेश्चन है। समझ में आ गया ना? चलो ये हो गया पहला क्वेश्चन आज के लिए। एक और क्वेश्चन मैं कराना चाहता हूं आज, जो कि क्वेश्चन नंबर 8 क्या बोल रहा है, the following frequency table shows demand for the sweet lime and the number of customer. Sweet lime दिया हुआ है, weight of sweet and number of customers जो भी है वो दिया हुआ है। हमको बोल रहा है फाइंड द मोड। देखो ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना, फाइंड द मोड, आपको क्या निकालना है, मोड निकालना है for the demand of sweets, ठीक है, स्वीट्स के डिमांड का मोड निकालना है। अब मोड क्या होता है, जैसे मैंने बोला मोड में एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है कि जिसका फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा उसके हिसाब से निकलता है, लेकिन मोड का भी एक फॉर्मूला होता है, ठीक है ना, मोड का भी एक फॉर्मूला होता है जो कि आप लोग को क्या करना है दोस्तों, कंसीडर करना है और उसके ही रेफरेंस से आपको सॉल्व करना है, ठीक है ना। चलो तो सबसे पहले मोड निकालने के लिए भी सेम आपको यहां पे क्या बनाना पड़ेगा, कॉलम बनाना पड़ेगा, ठीक है, कॉलम बनाना पड़ेगा। तो कॉलम बनाने के पहले आपके रेफरेंस के लिए हम लोग साइड में कहीं पे मोड का फॉर्मूला जो है दोस्तों लिख के रखते हैं। तो मोड का फॉर्मूला होता है दोस्तों सेम एल प्लस ब्रैकेट में F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two whole multiply by H. This is the formula for calculating the mode. और मैं अगेन आपको बोलूंगा कि जितने भी मीन के फॉर्मूले हैं, मीडियन के फॉर्मूले हैं, मोड के फॉर्मूले हैं, इसको आपको बाय हार्ट करके लेना पड़ेगा। एक और फॉर्मूला आता है जो कि है सेंट्रल एंगल का फॉर्मूला इस चैप्टर के अंदर, वो भी आपको बाय हार्ट करके लेना पड़ेगा। तो मैंने साइड में यहाँ पे लिख के रखा है कि mode is equal to L plus F one minus F zero divide by two F one minus F zero minus F two multiply by H. अब इसको यहां पे मैं थोड़ा सा एक लाइनिंग यहां पे खींच देता हूं ताकि पार्टीशन कर सकूं।
तो जैसे हमने मीडियन निकाला दोस्तों, वैसे हम लोग मोड भी निकालेंगे। अब मोड निकालने के लिए क्या होता है, सेम आपको वही चीज लिखना होता है। सबसे पहले आप लिखोगे क्लास, और ये चेक करना होता है कि क्लास जो है वो कंटिन्यूस है कि नहीं। जीरो से 250 है, 250 से 500 है, मतलब कंटिन्यूस जा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो क्लास आपने लिखना है, क्लास क्या है आपका, weight of sweet, weight of sweet है जो कि ग्राम में दिया हुआ है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, यहाँ पे हम लोग एक सॉरी एक लाइन खींच देंगे इस तरीके से, सॉरी एक लाइन खींच दिया बस। इसके बाद मोड में हमेशा याद रखना, जैसे मीडियन में आपका क्लास भी लिखना पड़ता है आपको, उसके बाद आपका फ्रीक्वेंसी आता है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी आता है, लेकिन मोड में सिर्फ दो ही चीज होती है, क्लास और फ्रीक्वेंसी। तो सबसे पहले आपने क्लास लिख दिया दोस्तों, अब उसके बाद आपको लिख देना है फ्रीक्वेंसी। क्या है फ्रीक्वेंसी? नंबर ऑफ कस्टमर है। फ्रीक्वेंसी जो है आपके लिए यहाँ पे क्या है, number of customers, number of customers लिख दो यहाँ पे, ठीक है। चलो ओके, चलो अब यहाँ पे एक और लाइन खींच देते हैं। अब इसमें वैल्यू सबसे पहले लिखता हूं मैं, देखो यहाँ पे ध्यान से, वैल्यूज क्या क्या दिया, वेट ऑफ स्पीड जीरो से 250, एक एक करके लिखते जाओ दोस्तों, जैसा हम हमेशा लिखते हैं, जीरो से 250, फिर 250 से लेके 500 है, और उसके बाद 500 से 750 है, 750 से फिर बाद में नीचे क्या है 1000, और 1000 के नीचे है 1250। समझा इतना, ये इतना हमने लिख दिया। सेम उसके बीच बीच में लाइंस बना देते हैं, चलो फटाफट से लाइंस ड्रॉ कर लेते हैं। ये एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, एंड ये पांच हो गया, ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब देखो यहाँ पे ध्यान से, नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी यानी कस्टमर्स जो है वो हमको दिया हुआ है, लिख दो यहाँ पे 10, 60, 25, 20 और 15, ठीक है। यहां तक आपको कोई डाउट, यहां तक आपको कोई डाउट नहीं, जैसा हमने किया था, सबके मेथोडोलॉजी अलग अलग होते हैं। मीन में हम लोग क्या करते हैं, हमने क्लास लिखते हैं, क्लास मार्क लिखते हैं, फिर फ्रीक्वेंसी लिखते हैं, फिर एफ आई एक्स आई को मल्टीप्लाई करते हैं, अज्यूम मीन रहेगा तो उसमें फिर डी आई आ जाता है, यू आई आ जाता है, बहुत सारी चीजें आ जाती है। वैसे मीडियन में हमने देखा, मीडियन में हम लोग क्लास लिखते हैं, उसके बाद हम लोग फ्रीक्वेंसी, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, मोड में हम सिर्फ दो ही चीज लिखते हैं, क्या, दैट is class और फ्रीक्वेंसी। अब एक चीज आपको नोटिस करना, आपको निकालना है मोड। मोड का मतलब होता है number of maximum number of frequency. तो इस फ्रीक्वेंसी कॉलम में सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी दिख रही है आपको, नंबर कौन सा सबसे बड़ा दिख रहा है इसमें, 60, तो ये आपके लिए हो जाएगा एफ वन। क्या हो जाएगा ये, ये आपका हो गया एफ वन, और उसके ऊपर जो होता है दोस्तों वो होता है आपका एफ जीरो, और उसके नीचे जो होता है वो आपका होता है एफ टू। मतलब जो तीन वैल्यू हमको चाहिए एफ वन, एफ जीरो और एफ टू, ये हमको मिल गए। तो ये एफ वन सिक्सटी हो गया, एफ जीरो आपका टेन हो गया, और आपका एफ टू जो होगा वो हो गया ट्वेंटी फाइव। ठीक है, समझ में आ गया। तो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी आपका सिक्सटी है, तो उसके हिसाब से सिक्सटी के ही लाइन में आप देखो तो ये आपका जो है वो आपका बन गया मॉडल क्लास। तो आपका ये क्या आ गया, मॉडल क्लास। जैसे मीडियन क्लास था और उससे हम लोग को एल मिलता है ना, वैसे यहाँ पे मॉडल क्लास मिल गया। ठीक है, मॉडल क्लास जो है आपका वो क्या है, दैट is 250 से लेके 500, ये आपका मॉडल क्लास है, क्लास इंटरवल आपका ये है। तो उसके अनुसार हमारा एल का वैल्यू क्या आएगा, ये वाला 250।
एच का वैल्यू क्या आएगा, दोनों का डिफरेंस 500 में से 250 हो गया तो कितना बचेगा 250, तो ये आपका एच आ गया। तो हमारे पास एल का वैल्यू भी आ गया है, लास्ट में एच का वैल्यू भी आ गया है, F1 भी है, F0 भी है, F2 भी है, बस इसके अंदर अभी आपको वैल्यू पुट ऑन करना है और सॉल्व करना है, ठीक है। तो चलो अब फटाफट से इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। ध्यान देना भी, ध्यान देना और कुछ नहीं है, बस आंसर निकालना है और कुछ नहीं। चलो ठीक है, तो सबसे पहले एल, एल कितना है हमारे पास, देखो निकाल रखा है ऑलरेडी 250 है, तो एल का वैल्यू क्या डाला हमने, 250 डाला, प्लस किया यहाँ पे ब्रैकेट ले लिया, F1 minus F0, F1 क्या है यहाँ पे देखो 60 है, F0 है 10, यानी कि 60 minus 10 whole divided by 2 F1, मतलब 2 मल्टीप्लाई बाय F1, तो 2 मल्टीप्लाई बाय F1 यानी 2 मल्टीप्लाई बाय 60, ठीक है, 2 multiply by 60 minus F0, F0 कितना है 10, माइनस F2, F2 कितना है 25, लिख दिया, और ये पूरा जो है ब्रैकेट क्लोज करके मल्टीप्लाई हो रहा है एच के साथ, जो कि आ रहा है 250, एच का वैल्यू कितना है 250, ठीक है। अब सॉल्व करूं इसको, चलो 250 है यहाँ पे, plus 60 minus ten is equal to 50, ये दो मल्टीप्लाई बाय एक सौ साठ इज एक सौ बीस, तो 120 बराबर 120 minus minus ten minus twenty five minus thirty five बराबर minus ten minus twenty five minus thirty five, और ये पूरा मल्टीप्लाई बाय 250 हो रहा है। देखो यही चीज है, बच्चे यहाँ पे अटक जाते हैं, मैंने अक्सर बच्चे को देखा है जब पेपर्स मैंने देखा था, तो बच्चों ये सब चीज कर लेते हैं लेकिन यहाँ पे ना कैलकुलेशन नहीं कर पाते, तो बहुत ध्यान से कैलकुलेशन करना, कैलकुलेटर तो आपको अलाउ नहीं है लेकिन अपने हाथों से ही करना है आपको। तो देखो ये 250 दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है, प्लस प्लस ये 50 अपॉन 120 में से अगर 35 माइनस करो तो कितना बचेगा बताओ, अगर 20 माइनस होगा तो 100, 15 और कम कर दो मतलब 85, मतलब 50 अपॉन 85, और ये मल्टीप्लाई हो जाएगा इस 250 के साथ, ठीक है। समझ में आ रहा है? अब सॉल्व करें इसको, कैसे करोगे यार, देखो 5 के टेबल में जाएगा क्या, फाइव वन ज़ा फाइव, ठीक है, थर्टी फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव बराबर, और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और ये जीरो, ठीक है बराबर, ये 50 ये 50 नहीं सॉरी एक तो साथ में ये नीचे नीचे ऊपर नहीं है, देखो मैं गलत, गलत ये 50 ऊपर ही आया ना, इसको ना इस तरीके से नहीं लिखते हैं, रुको बताता हूँ, ये 50 ऊपर लिखो, ठीक है। अब बचा 50 मल्टीप्लाई बाय 50 मतलब 2500 हो जाएगा, तो कितना आ रहा है 250 प्लस 2500 डिवाइड बाय 17, ठीक है, इस तरीके से आ रहा है। अब हमको क्या करना पड़ेगा इसके लिए, इस 2500 को 17 से डिवाइड करना पड़ेगा, कहीं पे साइड में डिवाइड करता हूं मैं, सबसे पहले साइड में रफ वर्क करता हूं मैं, 2500 को 17 से डिवाइड करता हूं, देखो यहाँ पे 2500 को 17 से डिवाइड करता हूं, 17 के टेबल में 17 वन जा 17 होगा बराबर, कितना बचेगा दोस्तों, पांच तीन आठ अस्सी, सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट होता है, ठीक है बराबर, कितना बचेगा दोस्तों, 10 में से 8 गया 2, 7 में से 6 गया 12, ठीक है क्लियर, और एक और जीरो आ जाएगा, सेवनटीन सेवन जा वन वन नाइन होता है, करेक्ट, सेवनटीन फाइव जा एटी फाइव, सेवनटीन सिक्स जा One zero two seventeen seven one one nine होता है, ठीक है। कितना बचेगा, एक बचा, इधर पॉइंट डालूंगा तो जीरो आ जाएगा, ठीक है, पॉइंट डाले तो जीरो आ जाएगा, पॉइंट डाले तो जीरो बढ़ा दो, मतलब seventeen one forty seven point something zero, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अगेन जीरो करना पड़ेगा तो जीरो जा हो जाएगा और सेवनटीन फाइव जा एटी फाइव होता है, मतलब one forty seven point zero five आ रहा है, मतलब इन शॉर्ट ये आ रहा है वैल्यू टू फिफ्टी प्लस 147.05। इसको हम लोग क्रॉस चेक करेंगे कि क्या हमने कुछ गड़बड़ तो नहीं किया ना, इसको हम लोग क्रॉस वेरीफाई भी कर लेते हैं, यहाँ पे कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। तो 250 प्लस 147.05 तो कितना आ जाएगा टोटल, हाँ बराबर जा रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका, देखो इसको प्लस कर दो कितना हो जाएगा 397.05, तो ये आपका आ गया मोड। तो आपका मोड का आंसर क्या हो गया 397.05। कितना इजी क्वेश्चन था, लेकिन आपका मेथडोलॉजी जो हमने आपको सिखाया हुआ है वो आपको याद रखना है, क्योंकि अगर इसमें से आपने एक स्टेप्स भी छूट गया, भूल गए या फिर इसमें कैलकुलेशन में अटक गए तो आपका आंसर नहीं निकलेगा दोस्तों। और यही चीज मैं आपको बार बार समझाता हूँ। क्लियर समझ में आ गया? तो इस तरीके से आज हमने दो एग्जांपल सॉल्व कर लिया, एक मीडियन का एग्जांपल और एक मोड का एग्जांपल, बहुत अच्छी तरीके से हमने सॉल्व कर दिया। तो इसी के साथ आज का लेक्चर मैं एंड करता हूं, लेकिन ऐसे और भी क्वेश्चंस बचे हुए इस प्रॉब्लम सेट में, तो दो दो तीन तीन करके हम लाते रहेंगे और बहुत जल्दी लगभग एक वीक के अंदर आपका ये पूरा प्रॉब्लम सेट कंप्लीट हो जाएगा और बाकी हर एक चीज तो कंप्लीट हो ही चुका है, मतलब आपके हाथ में आपका पूरा हर चीज प्रेजेंट रहेगा, बस आप लोग को अपने एंड से मेहनत करना है। दोस्तों हमने बहुत मेहनत किया है पिछले दो साल में आप सभी के लिए, पूरा कर रहे हैं और आने वाले समय में आपके लिए और भी चीजें आएंगी, उड़ान बैच आएगा वापस से, लाइव रिवीजन आएगा, बहुत सारी चीजें और आएगी जब एग्जाम्स आपके चल रहे होंगे उसके पहले के टाइम पे। तो मेहनत हम कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, ताकि आपको हम काबिल बना सके, आपको सफलता दिला सके और आपके एग्जाम्स में कुछ कंट्रीब्यूट कर सके, आपको अच्छे मार्क्स स्कोर करने में, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही। इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, जितना हो सके शेयर करो, लोगों के बीच में अवेयरनेस फैलाओ हमारे इस चैनल के बारे में, हमारे कंटेंट के बारे में। और फर्स्ट टाइम चैनल पे आओ तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलो जल्दी मिलेंगे फिर एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.